हेलो, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है HTML, hyper text markup language. Hyper text markup language का इस्तेमाल जो है वेब पेजेस को डिज़ाइन करने के लिए किया जाता है और उसमें वेब पेजेस में जो टेक्स्ट है, ग्राफिक्स है, ऑडियोज़ हैं, वीडियोज़ हैं, एनिमेशंस हैं, वो किस तरह से अरेंज्ड होंगे, किस तरह से वो यूज़र्स को दिखाई देंगे, किस तरह से उनकी अरेंजमेंट होगी, किस तरह से वो अपीयर होंगे, किस तरह से वो काम करेंगे एक वेब पेज में, उसके लिए जो है वो hyper text markup language HTML का इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की वीडियो में जो है इसके बारे में हम बेसिक सी चीज़ें पढ़ेंगे कि HTML क्या है, इसकी ब्रीफ हिस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे, इसके टैग्स के टाइप्स क्या हैं, डिफरेंट HTML elements क्या हैं और उनके एट्रीब्यूट्स, और बेसिकली हमने जो है वो एक HTML document बनाना है तो <clears throat> उसके लिए हमें क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे वो आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा। तो HTML क्या है, जैसे मैंने भी बताया कि इसकी जो फुल फॉर्म है HTML that stands for hyper text markup language. So it is a markup language and markup language का मतलब जो मैंने बताया कि इसमें क्या है कि इस लैंग्वेज के थ्रू आप मार्कअप करते हैं जो उसके कंटेंट्स हैं एक वेब पेज के, कि वो किस तरह से जो है अपीयर होंगे एक वेब पेज में, जो कंटेंट्स हैं वो किस तरह से अपीयर होंगे, किस तरह से दिखाई देंगे, उसकी अरेंजमेंट को करने के लिए जो है वो मार्कअप लैंग्वेजेस का इस्तेमाल किया जाता है। तो ज़्यादातर हमारे पास जो है वो एच टी वेब पेजेस को डिज़ाइन करने के लिए, बनाने के लिए जो है उनकी मार्कअप लैंग्वेजेस जो है उसमें या तो HTML का यूज़ किया जाता है या एक्स एम एल उसका यूज़ किया जाता है। तो आज की वीडियो में HTML के बारे में पढ़ रहे हैं। और hyper text refers to the way in which the web pages HTML documents are linked together, कि जो हाइपर टेक्स्ट है इसका मतलब है कि जो वेब पेजेस हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ कैसे लिंक्ड है, यानी कि जैसे आप एक लिंक पे क्लिक करेंगे तो वो आपको जो है वो दूसरे लिंक तक पहुंचाएगा, दूसरी लोकेशन तक पहुंचाएगा। और दूसरी चीज़ इसमें आती है markup language. Markup language describes how HTML works, कि किस तरह से जो है वो HTML काम करेगा। With a markup language we simply markup a text document with the tags that tell a web browser how to structure it to display. जो मैंने बताया अभी कि इसमें क्या है कि जो कंटेंट्स हैं, जो भी चाहे आपके ऑडियो हैं, वीडियोस हैं, इमेजेस हैं, टेक्स्ट हैं, कि वो जो अपने उसमें जो कंटेंट्स हैं उन कंटेंट उन कंटेंट्स को ब्राउजर ने किस स्ट्रक्चर में, किस फॉर्मेट में जो है वो यूज़र को डिस्प्ले करना है, वो Markup language का काम है जो कि HTML के थ्रू हम कर सकते हैं। और ये जो HTML documents हैं they are also called web pages, इनको हम जो है वो वेब पेजेस भी कह सकते हैं। और ये जो वेब पेजेस हैं इनको एक्सेस करने के लिए हमें एक वेब ब्राउज़र की ज़रूरत पड़ती है। उस वेब ब्राउज़र के हेल्प से ही जो है हम उस वेब पे, उस वेब पेज को व्यू कर सकते हैं। डिफरेंट वेब ब्राउज़र जो हमारे पास हैं, जैसे आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर है, क्रोम है, ओपेरा है, मोजिला फायरफॉक्स है, तो वो डिफरेंट ब्राउज़र्स की हेल्प से जो है हम वेब पेजेस को व्यू कर सकते हैं।
और वेब पेज को व्यू करने के लिए या तो उसके एड्रेस बार में हम उसका एड्रेस लिख सकते हैं और या फिर जो है वो यूआरएल अगर हमें पता है uniform resource locator final destination उस फाइल का वो हम लिख सकते हैं और हम उस वेब पेज तक पहुंच सकते हैं। और अदरवाइज जो है वो सर्च कर कर उसके जो है वो एक लिंक से दूसरे लिंक पर क्लिक कर कर भी हम फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंच सकते हैं। Then इसकी एक ब्रीफ हिस्ट्री के बारे में पढ़ लेते हैं, brief history of HTML. तो HTML was created by Berners Lee. किसने क्रिएट किया था? बर्नर्स ली ने क्रिएट किया था इन लेट 1991 में जो है उसको उसको क्रिएट किया था। बट क्या है कि HTML 2.0 was the first standard HTML specification which was published in 1995। वैसे तो स्टार्टिंग इसकी 1991 में हो चुकी थी, बट जो उसका एक फर्स्ट जिसको हम कहते हैं कि स्टैंडर्ड वर्जन जो इसका HTML का आया था वो 1995 में पब्लिश किया गया था और उसका जो वर्जन था वो 2.0 था। फिर उसके बाद जो है उसका HTML 4.0 जो मेजर वर्जन इसका HTML का आया था और इसको जो है वो लेट 1990s यानी कि लेट का मतलब एंडिंग ऑफ the 1999 में जो है उसको पब्लिश किया गया था। दो HTML 4.01 is widely use की इसका जो 4.01 वर्जन है उसको ज़्यादातर यूज़ किया जाता है, बट करंटली जो है लोग HTML5 version भी यूज़ कर रहे हैं, that is extension to. इसी की HTML 4.01 की एक्सटेंशन है HTML5, उसको जो है वो यूज़ किया जा रहा है and this was published in the 2012 की ये जो वर्जन है वो 2012 में शुरू किया गया था। तो बेसिकली आपको क्या है कि ध्यान रखना है कि HTML was जो जिसको क्रिएट करने वाला जो था that was Berners Lee, उन्होंने लगभग 1991 में इसको क्रिएट किया था, बट इसका जो फर्स्ट स्टैंडर्ड वर्जन आया था वो 1995 में आया था and that was HTML 2.0। और करंटली जो है वो HTML5 use किया जा रहा है और जिसका जो है वो बेसिक प्रीवियस जो वर्जन है आ, वो HTML 4.01 पर डिपेंड करता है। Then बात कर लेते हैं HTML tags के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इन the sense कि जो भी आपकी HTML में Markup language के अंदर जो भी आपने लिखना है, जो भी वेब पेज डिज़ाइन करना है, वेब पेज के लिए अपने कंटेंट्स को अरेंज करने के लिए जो भी लिखना है, उसके लिए हमें HTML tags की रिक्वायरमेंट होती है। उन उन टैग्स में ही जो है सारी की सारी Markup language लिखी जाती है। तो एक वेब पेज में text, graphics, audios, videos, animations, तरह तरह की चीज़ें हो सकती हैं। तो वो किस तरह से उस वेब पेज पर दिखाई देंगी, उसको डिज़ाइन करने के लिए, उसको अरेंज करने के लिए, उसके कंटेंट्स को अरेंज करने के लिए जो है वो HTML का इस्तेमाल किया जाता है। और उसके लिए हमें जो है वो जो उसकी कमांड्स हैं उन कमांड्स को लिखने के लिए जो है वो HTML tags का यूज़ किया जाता है। तो to markup the contents की कंटेंट्स का मतलब जो भी उसके text, graphics, audios, videos, animations हैं उनको अरेंज करने के लिए हम क्या करते हैं कि उसको we can use various commands called markup indicators और टैग्स की जो HTML के जो टैग्स हैं या उनकी जो कमांड्स हैं उन कमांड्स को हम टैग्स भी बोल देते हैं या मार्कअप इंडिकेटर्स भी बोल सकते हैं, जिसके थ्रू जो है वो जो भी कंटेंट्स हैं हमारे पास, चाहे वो टेक्स्ट का है, ग्राफिक का है, ऑडियो का है, वीडियो का है, एनिमेशंस का है, वो सभी कंटेंट्स जो है वो अरेंज किए जा सकते हैं। Then HTML tags are basically HTML based commands और keywords surrounded by angle brackets like this. तो एंगल्ड ब्रैकेट यानी कि जो आप देख रहे हैं कि लेस देन और ग्रेटर देन साइन के बीच में जो है उसको लिखा हुआ है, तो इस तरह से जो है वो टैग्स, चाहे वो HTML है तो HTML, तो बेसिकली HTML tag ऐसा है जिसके अंदर सारी की सारी जो है वो पूरा का पूरा वेब पेज आपका लिखा जाता है। तो इस तरह से HTML का जो भी उसमें टैग्स हैं, जितने भी कमांड्स हैं, वो इसी तरह से लेस देन और ग्रेटर देन वाले साइन के बीच में जो है वो लिखी जाती है और इनको हम एंगल ब्रैकेट्स बोलते हैं। और इस, इसकी लैंग्वेज में इनको क्या कहा जाएगा, टैग्स कहा जाता है या उसको मार्कअप इंडिकेटर्स भी कहा जाता है, बट ज़्यादातर जो है वो उसको टैग्स के नाम से हम जानते हैं। अब बात कर लेते हैं कि ये टैग्स जो है वो कितने तरीके के होते हैं। तो ये जो टैग्स हैं हमारे पास दो तरह के हैं, एक Paired tags और दूसरा है Unpaired tags. जो Paired tags हैं उनको Container tags भी बोल दिया जाता है और जो Unpaired tags हैं उनको Empty tags भी कह दिया जाता है। तो Paired tag जैसे आपको नाम से पता चल रहा है, पेयर यानी कि उसका जोड़ा बना हुआ है, पेयर मतलब कि उसका जोड़ा बना हुआ है, जोड़े में होते हैं। और Container tags के अगर उसका दूसरा जो नाम है कि that contain something, कि उसके अंदर कुछ जो है लिखा जाएगा तब वो Container tag बन गया। और ये जो अनपेयर्ड टैग है, कोई पेयर नहीं है, सिंगल टैग होगा। और Empty tag का मतलब कि वो खाली है, उसके अंदर जो है वो कोई भी कंटेंट उसके अंदर नहीं लिखा जा रहा है। तो जो Paired tags हैं इसमें दो टैग्स आ जाते हैं, एक स्टार्ट टैग, दूसरा एंड टैग। इस स्टार्ट टैग को हम ओपनिंग टैग भी बोल सकते हैं और एंड टैग को हम क्लोजिंग टैग भी कह सकते हैं। इसका जो एग्जाम्पल, ऐसे तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं इसमें, जो चाहे वो आपका HTML है, हेड है, टाइटल है, तो इस तरह से बॉडी का है, तो बहुत सारे Paired tags हैं जो पेयर्स में इस्तेमाल होते हैं, यानी कि उनका ओपनिंग टैग भी होगा, क्लोजिंग टैग भी होगा, या फिर कह लो कि उनका स्टार्ट टैग होगा और एंड टैग होगा। तो इसमें हमने बोल्ड, बी का मतलब बोल्ड, कि अगर हमने जो उसके कंटेंट्स हैं उसको बोल्ड करना है तो उसके लिए बी टैग इस्तेमाल किया जाता है। और एक बात ध्यान रखने वाली यहाँ पे ये कि जितने भी ये टैग्स हैं they are not case sensitive, कि वो केस सेंसिटिव नहीं है कि अगर आपने इसको बी स्मॉल में लिखा है तब भी उसका वही मतलब है, बी को अगर आप कैपिटल में लिख देते हैं तब भी उसका वही मतलब है, यानी कि इसको कैपिटल में और स्मॉल में लिखने से मतलब कि उसका केस सेंसिटिव, कि अपर केस में लिखा है लोअर केस में लिखा है उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको जो है वो सेम ही माना जाएगा। जैसे हमने यहाँ पे बी आर लिखा है तो अगर बी कैपिटल लिख दिया, आर स्मॉल लिख दिया तब भी सेम रहेगा, अगर आपने दोनों को कैपिटल लिखा है तब भी सेम रिजल्ट्स आएंगे। इन केस की अगर आपने बी को स्मॉल कर दिया, आर को कैपिटल कर दिया, तब भी जो है वो सेम ही रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो यहाँ पे जो है वो बी टैग हमने यूज किया, किया है, B that is for bold, तो ये इसका ओपनिंग टैग है कि इसको हमने जो है वो इस एंगल्ड ब्रैकेट्स में इसको लिखा है। Then hello यानी कि जो उसके कंटेंट्स हैं, जिसको हम कह रहे हैं Container tags, कि इसके जो कंटेंट्स है इसके अंदर जो आपने लिखना है इंफॉर्मेशन आपने लिखी है। और ये इसका क्लोजिंग टैग। क्लोजिंग टैग के लिए क्या है कि आपको फ्रंट स्लैश यूज करनी पड़ती है। जो क्लोजिंग टैग है उसमें फ्रंट स्लैश जो है ये वाला आपका लाइन फ्रंट स्लैश यूज किया जाएगा तब वो क्लोजिंग टैग हो गया। और ओपनिंग टैग में जो उसका टैग का नेम है वो सिर्फ नेम ऑफ the tag जो है, जो भी कमांड है वो हम यहाँ पर लिखते हैं। तो इस तरह से Paired tags लिखे जाते हैं। और अनपेयर्ड या Empty tags उनका कोई एंडिंग या क्लोजिंग टैग नहीं होता। जो अनपेयर्ड या Empty tags हैं उनका कोई भी एंडिंग या क्लोजिंग टैग नहीं होगा, तो सिर्फ सिंगल ही उनका टैग रहेगा, that is B R. B R used for break, कि अगर हमने लाइन को ब्रेक करना है तो ब्रेक करने के लिए बी आर टैग यूज किया जाता है और उसके बीच में कोई भी कंटेंट्स नहीं आते। बी आर से जो है वो आपका कंटेंट्स जो भी उसे यूज होना है, लाइन जो है वो ब्रेक हो जाती है, उसमें कोई क्लोजिंग टैग नहीं होगा, कोई कंटेंट्स नहीं होंगे, इसलिए इनको Empty tag बोला जाता है, अनपेयर्ड टैग बोला जाता है कि इसमें कोई पेयर नहीं है, कोई जोड़ा उसका नहीं बना हुआ है। बट यहाँ पे Paired tags में आप देख रहे हैं कि उसका जोड़ा बना हुआ है। जोड़े का मतलब कि उसमें स्टार्ट टैग है, एंड टैग है, या फिर कहने का मतलब कि ओपनिंग टैग और क्लोजिंग टैग है। तो ये हो गया आपके टाइप्स ऑफ टैग। और एक बात जो मैंने अभी बताई थी आपको ध्यान रखने वाली कि HTML tags are not case sensitive, कि यानी कि अगर उनको आप कैपिटल में लिखते हैं या स्मॉल लेटर्स में लिखते हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, रिजल्ट्स आपको सेम मिलेंगे। Then आपके पास आते हैं HTML elements. An HTML element is everything from start tag to end tag, including the contents. कि उसके अंदर जो है HTML contents की एलिमेंट की अगर हम बात करते हैं तो HTML element में क्या है कि उसके स्टार्ट टैग से लेके एंड टैग के बीच में जो भी चीज़ है that is known as HTML element. कि उसके अंदर जो भी कंटेंट्स हैं आपने लिखे हुए उसको हम HTML element कहेंगे। जो भी हमने दिखाया था आपको पीछे कि ये जो आपका यहाँ से बी से स्टार्ट हो गया, ये बी तक है, इसका स्टार्ट टैग से लेके एंड टैग तक का जो भी आ, आ, लिखा हुआ है that is known as HTML element. ये कंप्लीट जो है वो एक HTML element बन गया। तो उसमें क्या है कि आपका ये स्टार्टिंग टैग, ये एंड टैग, तो स्टार्ट टैग से लेके एंड टैग के बीच में जो भी आपने कंटेंट्स लिखे हैं they are known as HTML elements. और दूसरा है इसमें nested HTML elements. Nested HTML elements, इसका क्या मतलब है? Most HTML elements can be nested, that is that mean that is they can contain other HTML elements. तो कहने का मतलब कि नेस्टेड HTML element का मतलब है कि उसके अंदर जो है वो और दूसरे HTML elements हो सकते हैं। नेस्टेड HTML element का मतलब है कि जिसके अंदर जो है वो और दूसरे HTML elements हो सकते हैं। तो और दूसरे एलिमेंट्स हो सकते हैं, तो इसमें क्या है कि वो नेस्टेड एलिमेंट हो गया। तो जैसे आपका HTML है, ये आपका यहाँ से शुरू हुआ ओपनिंग, यहाँ से उसकी क्लोजिंग, इसी के अंदर आपने बॉडी का भी इंक्लूड कर दिया। Body tag यहाँ से शुरू हुआ था, यहाँ खत्म हुआ, और बॉडी के अंदर ही जो है वो यहाँ पर जो है वो बोल्ड का टैग शुरू हुआ और ये बोल्ड का टैग खत्म हुआ है। तो कहने का मतलब कि उसके अंदर जो है वो और दूसरे एलिमेंट्स भी उसके अंदर इंक्लूड किए जा सकते हैं, तो उसको बोलते हैं नेस्टेड एलिमेंट HTML elements. तो नेस्टेड एलिमेंट्स का मतलब है कि एक एलिमेंट के अंदर दूसरा एलिमेंट इंक्लूड किया गया है। कि बॉडी के अंदर ही आप देख रहे हैं कि बोल्ड वाला जो है टैग, उसी के अंदर बॉडी के अंदर जो है वो इसको इंक्लूड किया है। बॉडी यहाँ से शुरू हुई थी, यहाँ पे खत्म हुई, बट इन बिटवीन क्या है कि इसमें एक बोल्ड टैग शुरू हुआ, बोल्ड टैग खत्म हो गया। तो ये इसको हम बोलेंगे नेस्टेड HTML element की जिसको जो है वो किसी दूसरे कंटेंट के अंदर जो है वो इंक्लूड किया गया।
और एम्प्टी HTML elements जो भी आपको बताया था कि Empty tags की उसके अंदर जो है वो कंटेंट्स नहीं रहते हैं, विदाउट एनी एलिमेंट जो है वो टैग्स रहते हैं और उसका कोई भी क्लोजिंग टैग नहीं होता। Then HTML attributes के बारे में आ जाता है हमारे पास। HTML attributes में क्या है कि an attribute is used to define the characteristics of an element and is always placed inside the elements opening tag, and attributes are made up of two parts, a name and a value. कि एट्रीब्यूट क्या होता है, विशेषता होती है, करेक्टरिस्टिक होती है। अगर हिंदी में हम उसको कहते हैं तो एट्रीब्यूट का मतलब है उसकी विशेषता, उसकी क्या करेक्टरिस्टिक है। तो attribute is used to define the characteristic. यहाँ पे भी लिखा है कि उसकी करेक्टरिस्टिक को, उसकी विशेषता को बताने के लिए कि जो भी आपका एलिमेंट है, जो भी हमने HTML element की बात की, तो उस एलिमेंट की करेक्टरिस्टिक बताने के लिए जो है वो एट्रीब्यूट्स का इस्तेमाल किया जाता है। And is always placed inside the elements opening tag, की जो आपको बताया था ना opening tag and closing tag, तो ये जो एट्रीब्यूट्स हैं वो सिर्फ उसके ओपनिंग टैग में ही इंक्लूड किए जाते हैं, क्लोजिंग टैग में नहीं होंगे। ओपनिंग टैग में होंगे तभी वो वर्क करेंगे, अदरवाइज वो वर्क नहीं करेंगे। तो इसलिए जो यूज भी उनका HTML attributes का ओपनिंग टैग में ही किया जाता है। और ये जो HTML के जो एट्रीब्यूट्स हैं they are made of up two parts, कि उसके अंदर दो हिस्से होते हैं, एक उसका नाम, दूसरा उसकी वैल्यू। क्या है, एक उसका नाम है, दूसरा उसकी वैल्यू है। नेम का मतलब है कि जो प्रॉपर्टी, जिस प्रॉपर्टी को आप चेंज करना चाहते हैं, जिस प्रॉपर्टी को आप सेट करना चाहते हैं, वो प्रॉपर्टी का नाम जो है वो उसका, उसका एट्रीब्यूट का नाम वो नेम हो गया। एंड वैल्यू का मतलब है कि उसके लिए क्या वैल्यू आप असाइन करना चाहते हैं, उस प्रॉपर्टी के लिए क्या आप वैल्यू असाइन करेंगे, that is known as value of that attribute. और इसका एक एग्जांपल लिख लेते हैं। एग्जांपल कैसे होता है कि जैसे आपने बॉडी में है तो बॉडी वाले का आपने एट्रीब्यूट यूज किया, तो Body tag अभी आपको पीछे दिखाया था हमने, Body tag सिंपल ऐसे लिखा था बॉडी, और आपका जो है टैग स्टार्ट किया एंड किया सेम। अब Body tag हमने स्टार्ट किया था तो स्टार्ट करने के लिए ओपनिंग टैग में कोई फ्रंट स्लैश नहीं होगा। जैसे मैंने बताया था कि फ्रंट, जो आपका फ्रंट स्लैश है उससे जो है वो टैग क्लोज हो जाता है, और विदाउट फ्रंट स्लैश अगर आप लिखते हैं तो वो ओपनिंग टैग में माना जाता है। तो ये हमारे पास लिखा है हमने एंगल्ड ब्रैकेट में body, body BG colour is equal to within inverted commas हमने रेड लिखा और that is, और उसको टैग को क्लोज कर दिया। तो ये बॉडी, ये तो आपका टैग हो गया, Body tag, ये इसका एट्रीब्यूट हो गया। क्या है जिसकी हम बात कर रहे हैं, HTML attribute. तो उसके दो हिस्से बताए थे मैंने आपको कि दो पार्ट हैं, एक तो नाम की उसकी जो property BG colour, BG colour is for background colour, की जो आपका बैकग्राउंड है, जैसे यहाँ पे अभी इसका स्क्रीन का बैकग्राउंड जो आपको येलो कलर का दिखाई दे रहा है, तो that is background colour. तो बीजी कलर से उसको बोलते हैं BG colour, that means background colour. वो उसका एट्रीब्यूट का नाम हो गया, और उसकी जो वैल्यू है that is red, कि हम चाह रहे हैं कि उसका जो है वो आ, कलर जो है वो रेड हो, तो हमने यहाँ पे रेड लिख दिया और इन्वर्टेड कॉमास में लिखना है। तो इसमें क्या है कि जो भी आपके एट्रीब्यूट्स हैं वो ओपनिंग टैग में लिखे जाते हैं। दूसरी बात कि एट्रीब्यूट का नाम आएगा, then equal to का साइन लिखा जाएगा, और जो उसकी वैल्यू है, जो उस एट्रीब्यूट की वैल्यू है उस वैल्यू को हम इन्वर्टेड कॉमास में लिखेंगे, तभी जो है वो एट्रीब्यूट वर्क करेगा, तभी जो है वो चीज़ आपकी उस वेब ब्राउज़र में अगर आप उसको ओपन करेंगे तभी वो आपके रिजल्ट्स आप देख पाएंगे। तो इस तरह से जो है वो HTML attributes को लिखा जाता है। दो हिस्से हो गए उसके, एक नाम, दूसरा वैल्यू। नाम का मतलब है कि किस प्रॉपर्टी की आप बात कर रहे हैं, और जो वैल्यू आपने लिखनी है उसमें उसको लिखने के लिए आपको इक्वल टू का साइन यूज करना है, और जो भी उसकी वैल्यू है चाहे वो नंबर्स में है, टेक्स्ट में है, अगर कलर की बात की थी तो रेड, ग्रीन, ब्लू, पिंक, यहाँ पे कलर का नाम आ गया। अगर फॉन्ट साइज की बात होती तो साइज में आप नंबर्स लिखते, पॉइंट्स लिखते, 10, 12, 15, 18, 20, 10, 12, 15, तो वो नंबर्स में भी हो सकता है। बट जो भी है आपकी, जो भी उसकी वैल्यू है टेक्स्ट में है या नंबर में है, उसके लिए जो है आपको उसको इन्वर्टेड Commerce में लिखना पड़ेगा, तभी वो एट्रीब्यूट वर्क करेगा। Then building blocks of HTML document और basic structure of HTML document की एक जो HTML document है उस HTML document का Basic स्ट्रक्चर की अरेंजमेंट की कैसे जो है उसको अरेंज करना है। ऐसे नहीं कि अपनी मर्जी है आपकी कि किसी भी चीज़ को आपने स्टार्टिंग में लिख दिया, किसी भी चीज़ को आपने एंड में लिख दिया, तो आपका जो है वो HTML की जो भी आपने लिखा है उसमें जो भी उसकी Markup language में आपने कंटेंट्स लिखे हैं, सेव किया है, तो वो वर्क नहीं करेंगे अगर आपने उसकी अरेंजमेंट सही नहीं की। फॉर एग्जाम्पल कि आपने क्लोजिंग टैग पहले लिख दिया और ओपनिंग टैग बाद में लिखा है, तो वो जो है वो वर्क नहीं करेगा। तो कैसा उसका एक Basic स्ट्रक्चर रहता है, किस तरह से जो है वो बेसिक अरेंजमेंट रहती है, तो बेसिक अरेंजमेंट उसकी या Basic स्ट्रक्चर या बिल्डिंग ब्लॉक्स की दो या तीन जो भी उसके ब्लॉक्स हैं उन ब्लॉक्स को आपने कैसे अरेंज करना है HTML document में, उसके बारे में ये। तो HTML document starts with HTML, कि ये जो आपका HTML document है उसको स्टार्ट कम करते हैं HTML से और एंड करते हैं फ्रंट स्लैश HTML। ये इसका ओपनिंग टैग और ये क्लोजिंग टैग, और इन दोनों टैग्स के बीच में ही इन दोनों टैग्स के बीच में ही जितने भी, चाहे वो जो भी मतलब एक सिंगल डॉक्यूमेंट की अगर हम बात कर रहे हैं तो एक सिंगल HTML document में इन दोनों टैग्स के बीच में ही जो है वो पूरा का पूरा जो है वो डॉक्यूमेंट बनाया जाता है। ठीक है, जो भी उसमें आपका एंटायर डॉक्यूमेंट है, कंप्लीट डॉक्यूमेंट जो है वो इस HTML tag के बीच में ही कंपोज किया जाएगा, बनाया जाएगा। और ये जो HTML का ओपनिंग और क्लोजिंग टैग है, इन दोनों टैग्स के बीच में जो है दो हिस्सों में इसको डिवाइड कर दिया जाता है कि inside these tags the document is split into two sections. की ये जो HTML का टैग है इसमें कंप्लीट डॉक्यूमेंट है, उस कंप्लीट डॉक्यूमेंट को दो सेक्शंस में डिवाइड कर जाता है। एक आपका हेडर सेक्शन है, दूसरा है बॉडी सेक्शन। पहला है हेडर सेक्शन और दूसरा है बॉडी सेक्शन। हेडर सेक्शन के लिए हेड टैग का इस्तेमाल किया जाता है और बॉडी सेक्शन तो अभी आपने देखा था उसके लिए Body tag का हमने इस्तेमाल किया था। तो जो हेडर सेक्शन है बेसिकली उसमें ज़्यादातर क्या होता है कि जो इंफॉर्मेशन उसमें रहती है that is the title of the document, कि जो आपका डॉक्यूमेंट है उसका टाइटल रहता है, उसके ऑथर के बारे में इंफॉर्मेशन रहती है। तो इस तरह की इंफॉर्मेशन जो है इस हेडर सेक्शन के अंदर जो है वो लिखी जाती है। एंड बॉडी सेक्शन की इसमें जो है वो कंप्लीट जो आपका वेब पेज का जो भी एलिमेंट्स हैं, जो भी कंटेंट्स हैं, रियल कंटेंट्स उस डॉक्यूमेंट के जो भी हैं, जो आप स्क्रीन पर देखते हैं, वो बॉडी सेक्शन के अंदर लिखे जाते हैं। Then देख लेते हैं कि एक विजुअलाइजेशन की किस तरह से जो है उसका पेज का स्ट्रक्चर जो है वो बनाया होता है। जैसे मैंने बताया कि HTML से शुरू होगा, HTML पे खत्म होगा। तो आप देख रहे हैं कि स्टार्टिंग में हमने HTML tag से शुरू किया और एंड भी जो है वो HTML tag से कर दिया। अब दो सेक्शंस आपको मैंने बताए थे, यहाँ पे दो सेक्शंस बताए थे, एक हेडर सेक्शन है, दूसरा बॉडी सेक्शन है। तो हेड, हेडर सेक्शन का मैंने बताया था कि उसके लिए जो टैग है हमारा that is head tag. Header section के लिए क्या है, हेड टैग है, और बॉडी सेक्शन के लिए Body tag है। तो यहाँ पर HTML में पहले आपने हेडर सेक्शन यूज किया, हेड, हेडर के लिए हेड, हेड टैग यूज किया और हेड टैग स्टार्ट, स्टार्ट किया और हेड टैग जो है वो क्लोज कर दिया। और जैसे मैंने बताया था कि हेड टैग के अंदर जो है उसका title, author of author of the document, इस तरह की इंफॉर्मेशन उसके अंदर लिखी जाती है। तो हेड टाइटल के अंदर, हेड के अंदर जो है हमने जैसे फॉर एग्जांपल जो है टाइटल लिख दिया my first web page और टाइटल को क्लोज कर दिया। टाइटल भी जो है वो Paired tags का पार्ट है, तो हेड के अंदर आता है टाइट, टाइटल, और ये टाइटल जो है अगर आप यूज कर रहे हैं तो वो जो भी आपका डॉक्यूमेंट रहेगा उसकी टाइटल बार में जो भी आपका ये रहेगा, जब आप उसको वेब ब्राउजर में ओपन करेंगे तो उसकी जो टाइटल बार है वहां पर आपको ये एक चीज लिखी हुई दिखाई देगी जो आप Title tag के बीच में लिख रहे हैं। तो my first web page वो उसके टाइटल बार में आपको लिखा हुआ दिखाई देगा अगर आप इस तरह का एक वेब पेज बनाते हैं। और हेड के अंदर टाइटल लिखा और हेड सेक्शन हमने क्लोज कर दिया। तो ये जो पार्ट है that is header section. यहाँ से हेड से लेके हेड के ओपनिंग टैग से लेके हेड के क्लोजिंग टैग तक का जो पार्ट है that is known as header section. उसके बाद उसका जो दूसरा सेक्शन बताया था मैंने आपको बॉडी सेक्शन। तो बॉडी सेक्शन में क्या है कि Body tag से यूज शुरू हुआ और Body tag पे खत्म हो गया। फॉर एग्जांपल Body tag में हम उसकी लिख रहे हैं एच वन होता है that is for heading, first heading की मेन हेडिंग। तो H one, H two, H three, H four इस तरह से करके जो है वो हेडिंग्स को नंबरिंग हम दे सकते हैं। उसके अकॉर्डिंगली उसका फॉन्ट का साइज जो है वो छोटा होता रहता है। हेडिंग वन का ज़्यादा रहेगा, टू का कम हो जाएगा, थ्री का और कम हो जाएगा। तो एच वन जो है वो हेडिंग लिख रहे हैं हम कि उसमें जो, जो जैसे मैंने बताया था कि बॉडी का मेन, मतलब कि मेन जो कंटेंट्स आप उसके वेब पेज पे देखना चाहते हैं वो बॉडी सेक्शन में लिखे जाते हैं। तो एच वन में लिखा हमने कि उसकी main heading welcome to my first web page, ये कंटेंट्स आपको जो है वो स्क्रीन के ऊपर दिखाई देंगे। और ये <clears throat> आपने जो है इसको एंगल्ड ब्रैकेट से इस Heading tag को क्लोज कर दिया और then body section को क्लोज कर दिया आपने। तो ये बॉडी सेक्शन आ गया, ये हेड सेक्शन आ गया और कंप्लीटली अगर हम देखें तो ये हमारा जो है वो HTML document आ गया। तो हेड सेक्शन हेडर के लिए और बॉडी के लिए जो है वो बॉडी सेक्शन के लिए Body tag, हेडर सेक्शन के लिए हेड टैग और HTML से लेके HTML तक कंप्लीट डॉक्यूमेंट जो है वो, यानी कि एक बेसिक है। इसके अंदर जितनी इंफॉर्मेशन आप देना चाहते हैं बॉडी सेक्शन के अंदर, जितनी हेड सेक्शन के अंदर, तो वो मेनली जो है वो बॉडी पार्ट में ही आती है इंफॉर्मेशन। तो इसको ये बॉडी पार्ट जो है वो बढ़ता चला जाता है जितनी भी आप इंफॉर्मेशन उस वेब पेज में ऐड करना चाहते हैं, चाहे वो ऑडियोज़ हैं, वीडियोज़ हैं, एनिमेशन हैं, टेक्स्ट है, तो उसके अकॉर्डिंगली जो है वो बॉडी सेक्शन हमारा बढ़ जाता है। तो ये कैसे बनता है, कैसे काम करता है, तो उसके बारे में भी हम आने वाली वीडियोस में पढ़ेंगे। बट आज की वीडियो में साथ ही पढ़ लेते हैं कि एक HTML document को हम कैसे बना सकते हैं, HTML document को जो है वो किस तरह से बनाया जाता है उसके बारे में भी साथ ही पढ़ लेते हैं। तो इसके लिए क्या रहता है कि following software and tools are required, कि अगर आपने कोई भी काम करना होता है ना तो आपको कुछ सॉफ्टवेयर टूल्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो अगर कंप्यूटर पे आपने जो है इस HTML document को बनाना है तो उसके लिए बेसिकली आपको दो चीज़ें, दो सॉफ्टवेयर टूल चाहिए होते हैं। That is first one is text editor and second one is web browser. तो एक आपको टेक्स्ट एडिटर, टेक्स्ट एडिटर यानी कि जिसमें आप वो टेक्स्ट लिखेंगे, जैसे हमने लिखा था ना अभी ये वाला, तो ये टेक्स्ट लिखने के लिए हमें क्या चाहिए, एक टेक्स्ट एडिटर चाहिए। नॉर्मली जो है वो सिंपल से कंप्यूटर में जो है वो आपको किसी भी कंप्यूटर में, लैपटॉप में नोटपैड मिल जाता है। उस नोटपैड में आप जो है वो बेसिक से अपने HTML डॉक्यूमेंट्स को बना सकते हैं। और अगर आप प्रोफेशनल बेसिस पर बनाना चाहते हैं तो वो बहुत सारे प्रोफेशनल टेक्स्ट एडिटर्स हैं, जिसमें जैसे आपका Adobe Dreamweaver, Microsoft front page, तो इसमें जो है वो और एक्स्ट्रा फीचर्स आपको मिल जाते हैं और प्रोफेशनल बेसिस पर जो है आप अपना HTML document बना सकते हैं। बट नॉर्मली सिंपल से अगर हम बात करें कि बेसिकली हमने थोड़ा सा सीखना है तो सीखने के लिए किसी भी कंप्यूटर पर, लैपटॉप पर आपको नोटपैड मिल जाएगा और उस नोटपैड पर जो है इस तरह का HTML document type कर कर जो है वो आप डॉक्यूमेंट सेव कर सकते हैं, बना सकते हैं। That is known as text editor. और दूसरा होता है वेब ब्राउजर। और वेब ब्राउजर क्या है कि वेब ब्राउजर की हेल्प से जो भी आपने HTML document बनाया ना, जो टाइप किया आपने, ये जो आपने टाइप किया है यहाँ पे टाइप करने के बाद कि वो एक वेब पेज पर किस तरह से दिखाई देगा, उसके लिए जो है वो वेब ब्राउजर्स होते हैं। उसमें जो है आपका जैसे इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया, फायरफॉक्स हो गया, सफारी हो गया, गूगल क्रोम, इस तरह के मल्टीपल ब्राउजर्स हैं और उन ब्राउजर्स पर जो है वो आप अपने HTML document को व्यू कर सकते हैं। तो जो भी आप वेबसाइट्स देखते हैं वो वेब ब्राउजर्स के थ्रू ही आप उनको वेबसाइट्स को व्यू कर पाते हैं। और कुछ जो वेबसाइट्स बनती हैं उसके लिए वैसे तो बहुत सारे और एडवांस टूल्स भी हैं, बट बेसिकली ये है कि उसको text editor, Notepad, Adobe Dreamweaver, Microsoft front page, इस तरह के कुछ टेक्स्ट एडिटर्स की हेल्प से उनको बनाया जाता है। अब बात कर लेते हैं कि इसको बनाने के लिए कुछ बेसिक स्टेप्स, एक HTML document अगर हमें बनाना है तो उसके लिए क्या बेसिक स्टेप्स हमें फॉलो करने होते हैं। तो उसमें सबसे पहली बात आती है कि नो, ओपन नोटपैड। तो नोटपैड का ऑप्शन आपको जो है वो कंप्यूटर्स में मिल जाएगा। स्टार्ट, स्टार्ट में ऑल प्रोग्राम्स, ऑल प्रोग्राम्स में आपको क्या करना है, एसेसरीज पर क्लिक करना है और एसेसरीज में आपको नोटपैड मिल जाएगा। क्या है, सबसे पहले आपको नोटपैड ओपन करना है। नोटपैड के लिए क्या है कि ऑप्शन आपके पास स्टार्ट, जो आपका स्क्रीन के लेफ्ट कॉर्नर में जो है वो बटन बना होता है स्टार्ट का, उस स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। Then click on all programs, all programs पे क्लिक करने के बाद आप एसेसरीज पे क्लिक करेंगे। एसेसरीज में आपके पास नोटपैड का ऑप्शन आएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका नोटपैड ओपन हो जाएगा।
नोटपैड ओपन होने के बाद आप उसमें अपना जो भी HTML कोड, जैसे हमने यहाँ पे लिखा था, ये आपका HTML कोड यहाँ तो सिंपल बेसिक सा लिखा था हमने, तो जितने भी उसमें आप टैग्स यूज़ करके या इंफॉर्मेशन ऐड करके वो अपना डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं तो अपना HTML कोड लिखेंगे। जितना भी आपने वो कोड लिखना है, कोड लिखने के बाद उसको अब सेव करना है, save the HTML code. अब उसको सेव करना है तो जब आप फर्स्ट टाइम वो फाइल बना रहे हैं तो आप सेव करें या सेव एज करें, जैसे मैंने पिछली वीडियोज़ में आपको बताया था अपनी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की सेव एंड सेव एज। तो सेव करना है उस फाइल को, तो सेव करेंगे तो भी आपका फर्स्ट टाइम आप उसको नई फाइल को सेव करेंगे तब भी सेव से जो है वो एक सिंपल सेम डायलॉग बॉक्स आएगा। अगर सेव एज करेंगे तब भी सेम डायलॉग बॉक्स आएगा। अदरवाइज क्या होता है कि सेव से जो है जो भी चेंजेस किए होते हैं सेम फाइल में सेव हो जाते हैं, और सेव एज से क्या है कि आप उसको दूसरी फाइल बनाकर भी जो है वो डिफरेंट लोकेशन पर डिफरेंट नेम से जो है वो सेव कर सकते हैं। तो जब आप उसको सेव करते हैं तब हमें जो मेन यहाँ पर ध्यान रखना है कि उसको हमने सेव करना है, जो उसकी एक्सटेंशन होगी that is dot H T M और डॉट HTML, कि अगर आपने उसका फाइल का नाम रखना है एबीसी तो A B C dot H T M या फिर आप लिखेंगे A B C dot H T M L, तो जो भी उसका फाइल का नाम है फाइल का नाम आ जाएगा, और उसके बाद फाइल के नाम के बाद आप डॉट लगाएंगे, और डॉट लगाने के बाद या तो उसकी एक्सटेंशन में HTML लिखेंगे या डॉट एच टी एम लिखेंगे, तब जो है वो HTML की फॉर्मेट में जो है वो आपका डॉक्यूमेंट सेव होगा। नोटपैड में क्या है कि बेसिकली टेक्स्ट एडिटर है, टेक्स्ट आप वहां पे टाइप कर सकते हैं। वो टेक्स्ट आपने कौन सा लिखा है, HTML कोड वाला टेक्स्ट आपने वहां पर लिख दिया है। अब उसको सेव अगर आप कर रहे हैं तो सेव करते हुए बाय डिफॉल्ट जो है वो जो आपके टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स हैं उसका बाय डिफॉल्ट जो एक्सटेंशन रहती है that is dot T X T, क्या रहती है, dot T X T X T. तो टी एक्स टी से क्या है कि वो एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट की फॉर्म में सेव होता है, बट हम एक HTML document बना रहे हैं तो हमें ध्यान रखना है कि हमने उसको सेव करते हुए क्या करना है, डॉट एच टी एम या फिर डॉट HTML के नाम से, आ, आ, जो भी फाइल का नाम है, फाइल का नाम, आ, जैसे ए बी सी आपका फाइल का नाम है तो A B C dot H T M L या फिर A B C dot H T M, इस तरह से उसको सेव करना है। अब सेव कर दिया तो वो आपका H T M L document save हो गया है, और उस HTML document को अगर आपने ओपन करना है कि वो किस तरह से आपको दिखाई देगा आपकी स्क्रीन पर, तो उसके लिए आपको वेब ब्राउजर की हेल्प लेनी है। तो उस HTML फाइल को जो भी आपने जैसे for example A B C dot H T M L जो फाइल आपकी थी उसको आपने वेब ब्राउजर में ओपन करना है, और जब आप उसको वेब ब्राउजर में ओपन करेंगे तो आपको जो है वो एक वेब पेज की फॉर्म में, एक वेबसाइट की फॉर्म में जो है वो आपको वेब पेज की फॉर्म में जो है वो दिखाई देगी, that is the web page की जो भी आपने कंटेंट्स लिखे थे उन कंटेंट्स को आप जो है वो उसमें स्क्रीन पर देख सकते हैं with the help of web browser. तो ये कुछ बेसिक स्टेप्स हैं जिससे जो है वो एक HTML document को बनाया जाता है। तो कैसे H उसमें क्या करना है आपने, जब आपसे पूछा है फॉर एग्जांपल कि आप बताएं कि HTML document के क्या स्टेप्स हैं, तो आपने बताना है कि नोटपैड ओपन करना है। तो नोटपैड ओपन करने के लिए आपके क्या स्टेप्स रहेंगे वो आपने बताने हैं, वो भी लिखने हैं। Then write the HTML code, कोई बेसिक सा छोटा सा कोड आप वहाँ पे लिख के दिखा सकते हैं, starting from HTML to स्टार्टिंग HTML tag से लेके क्लोजिंग HTML tag तक, जिसमें आप हेड सेक्शन, बॉडी सेक्शन के बारे में लिखेंगे, छोटा सा कोई भी प्रोग्राम आप लिख सकते हैं। फिर आप बताएं कि इस फाइल को हमने सेव करना है और सेव करने के लिए जो है हमें इस चीज़ों का ध्यान रखना है, उसको इस एक्सटेंशन के साथ सेव करना है। फाइल का नाम कुछ भी हो सकता है बट एक्सटेंशन ये रहेगी। और जब आपने उसको सेव कर दिया है, किसी भी जिस भी पर्टिकुलर लोकेशन पर, पर्टिकुलर फोल्डर में आप सेव करना चाहते हैं वहाँ सेव कर देंगे। और अगर आपने उसको देखना है कि वो ऑन स्क्रीन कैसा दिखाई देगा तो फिर उस HTML file को किसी भी वेब ब्राउजर पे की हेल्प से जो है हम उसको ओपन करेंगे और वहां पर उसको व्यू कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही है, जिसमें मैंने आपको बेसिक ऑफ HTML के बारे में बता दिया है। Okay, thank you.